देखो IPv4 की बात की जा रही है तो ये तो बिल्कुल सही बात है। हमारे पास में मैम देखिए सिनेरियो ऐसा आया था, एक जमाना था प्राचीन समय का, उस प्राचीन समय में हमारे पास था इंटरनेट प्रोटोकॉल का वर्जन 4। प्राचीन समय में ये 32 बिट का माना जाता था और ये जो था मैम ये डॉटेड डेसिमल था। पर अभी सिनेरियो ऐसा था, ये था classful A B C D E इस तरीके से थे, जिसमें से डी और ई क्लासेस तो पहले से रिजर्व कर लिए थे हमने एड्रेसेस को। क्यों रिजर्व कर लिए थे मैम? इसलिए रिजर्व कर लिए थे क्योंकि हमको रिसर्च पर्पस के लिए, है ना, डी को मल्टीकास्टिंग पर्पस के लिए हम लोगों ने और ई को साइंटिफिक रिसर्च पर्पस के लिए हमने सेव कर लिया था। ऊपर से ये जो तीनों और थे, इन तीनों के अंदर भी बहुत सारा वेस्टेज ऑफ एड्रेसेस होता था, रिजर्वेशन ऑफ एड्रेसेस होता था, और नंबर ऑफ आईपी यूजर्स या नंबर ऑफ इंटरनेट यूजर्स, जो आईओटी का एडवेंट हुआ, राइट, आईओटी जब आया वेब के वर्जन्स में, वेब 3.0 के अंदर पढ़ा है ना, वेब 1.0, 2.0, 3.0, तो जब वेब 3.0 आया उसके बाद में आईओटी आया तो इंटरनेट यूजर्स बहुत ज्यादा बढ़ गया। हर चीज में इंटरनेट है, हर चीज में, है ना। आप खाना खाते हो तो रोटी में भी इंटरनेट है, सब्जी में भी इंटरनेट है, है ना जी, चावल में भी इंटरनेट है, दाल में भी इंटरनेट है, हर चीज में इंटरनेट है। अब कोई भी ऐसी चीज नहीं है, इस बॉटल में भी इंटरनेट है। तो अब <coughs> इंटरनेट ऑफ थिंग्स आने के बाद में नंबर ऑफ इंटरनेट यूजर्स बढ़ गए, नंबर ऑफ इंटरनेट यूजर्स बढ़ गए तो उनका लॉजिकल एड्रेसिंग बढ़ेगा, इसलिए हम आ गए मैम आईपी वर्जन 6 में। जब आईपी वर्जन 6 के अंदर हम आए तो हमारे पास में ये हो गया 128 बिट्स का। यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ एड्रेस थे 2 की पावर 32, यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ एड्रेसेस है 2 की पावर 128, ठीक है जी, जो कि है आप लोगों का सेमी कॉलन रिप्रेजेंटेशन। तो ये बिल्कुल सही बात है। अब बात आ जाती है वेब कुकी की। तो जो कुकीज होते हैं आप सभी लोगों का, क्या वो कुकी webserver की मशीन पे होती है स्टोर? जी नहीं। कहां पर स्टोर होती है? आप लोगों के एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वेब ब्राउजर पे, जो कि क्लाइंट मशीन पे रिसाइड करता है। आप सभी लोग लास्ट वीक वेंसडे या थर्सडे का वीडियो आईसीटी का निकाल के देख लेना चैनल पर, मैंने बहुत डिटेल में समझाया था web cookies का कॉन्सेप्ट, क्या होता है कुकी, कैसे काम करता है कुकी, क्यों हम लोग आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो स्टेटमेंट नंबर 2 है आप लोगों का फॉल्स, ठीक है जी। तो इस चीज को आप याद रखिएगा, ये पूरा सीक्वेंस मैंने आपको समझाया था।